असलाम अलेकम ड्यास्ट्रांस उम्मीदे आप ठिक ठाक होंगे और खेरियस होंगे आज हम जो हैं एक्सराइज 18.4 का युनिट 18 वेरिशन किलास जो हैं एक्समेट्रिक किलास का जो हैं थिएरेम्स पढ़ेंगे ठीक है और थिएरेम्स के बाद हम एक्सराइज 18.4 के प्रेव ब्रॉम भी सॉल्व करेंगे ठीक है तो फस तीरा में थिरेम और इनवाटेंडो तीरम और इनवाटेंडो क्या होता है इस तो बी इस इकल टो सी इस टो डी ठीक है देन क्या होगा बी इस टो ए इस इकल टो डी इस टो सी ये थिरेम के रहा है अगर ए इस टो बी इस इकल टो सी इस टो डी देन ठीक है फिर फिर इस टो ए इस इकल टो डी इस टो सी ये के रहा है अगर ए रेशो बी बराबर हैं सी रेशो डी के फिर बी रेशो ए बराबर होना चा A, S2, B, Eccle to C, Eccle to D, इसको और हम ऐसे भी लिखते हैं, A, Divirement B, Eccle to C, Divirement D, यह हमारा A, Consequent, Intency Dent होता है, A, और B, Consequent होता है, ठीक है, हम इसका क्या करेंगे, By, Reciprocal, Both Side करेंगे, बाइ रेसिप्रोकल बोथ साइड दोनों साइड रेसिप्रोकल करेंगे तो इसका क्या होगा बी डिवायर में ए इसका अब लिखते हैं बी इस्टू ए इस्टू डी इस्टू तो ये क्या हमें कंडिशन मिल चुकी है यह हमारा थिरम क्यों प्रूफ हो गया फिक है यह कि कियो लाया ए स्टू बी इसटू टू तो इसटू गए फिक है अब जो है हम थिरम नमबर टू करेंगे थिरम ओफ अल्टरेद थिरम ओफ अल्टरेद्धड में if a is to b is equal to c is to d then a is to c is equal to B S to D ये कह रहा हैं अगर A ratio B बराबर हैं C ratio D के फिर A ratio C बराबर होना चाहिए B ratio D के इसमें हम क्या करेंगे sense A S to D is equal to C S to D इसको हम ऐसे भी लिखते हैं और A divided B is equal to C divided D ठीक है अब इसका हम cross multiply कराएंगे यहां पर A into D होगा A D is equal to B into C होगा B C ठीक है अब हम क्या करेंगे C D के साथ दोनों को divide करेंगे dividing C D और साइब दोनों साइब C D divide करेंगे तो हम यहां पर लिखेंगे A D divided में C D is equal to और यहां पर हैं B C divided में C D ठीक है अब हम क्या करेंगे देखेंगे common कौन से हैं देखेंगे common कौन से हैं यहां पर हैं D और D common हैं और यहां पर जो है common कौन सा हैं यहां पर B C था ना तो यह C और C common हैं यहां पर बचा हमारा यह दिवार्मेंट C is equal to यहां पर हैं B दिवार्मेंट D इसको हम ऐसे भी लिखते हैं A to C is equal to B to D ठीक है तो यह क्या यह दिवार्म परोफ हो चुका हैं हमें क्या पाइंट करना था A to B is equal to C to D then क्या A to C is equal to B to D मिल गया है ठीक है है